क्रिकिट के मैदान में भारत और पाकिस्तान के बीच बुकाबला देखने को बेकरार फैंस के लिए खुश खबरी है ICC ने T20 वर्ल कप के लिए ऐसा प्लान बनाया है जिससे दोनों मुलकों की टीम जरूर एक दूसरे से टकराएंगी ICC ने 17 अक्टूबर से 14 नवंबर के बीच UAE में वोनेवाले T20 वर्ल कप की ग्रूप का एलान कर दिया है जिसमें भारत और पाकिस्तान को एक ही ग्रूप में रखा गया है ICC ने अपने बयान में कहा कि गुरूप में टीम का सेलेक्शन 20 मार्ज 2021 तकी रैंकी के अधार पर किया गया मौजुदा चैंपियन वेस्ट इंडीज को इंगलेंड आस्टेलिया के साथ गुरूप एक में रखा गया है राउंड बन क्वालिफायर की दो टीमें इसमें शामिल की जाएगी वहीं गुरूप डू की बात करें तो इसमें भारत और पाकिस्तान के अलावा म्यूजिलेंड और अफगानिस्तान को रखा गया है यहां भी राउंड वन क्वालिफायर की दो टीमों को जगाहा दी जाएगी भारत और पाकिस्तान के बीच आखरी इंटरनेशनल मुकाबला 16 जून 2019 को ICC वर्ल्ड कप के दोरान हुआ था मैंचेस्टर के ओल्ड ट्रेफ़र्ड में खेले गई इस वन डे मैच का फैसला डगवर्ट लुईस नियम के तहट किया गया जिसमें भारत पाकिस्तान को 89 रन से करारी शिकस दी थी और एक बार फिर भारत पाकिस्तान को शिकस देने के लिए तयार है बता दें कि कोरोना महमारी के कारण T20 वॉल्ड कप 17 अक्तुवर से 14 नवंबर के वीज भारत की बज़ाए यूएई और ओमान में खेला जाएगा ओमान में हुए समाहरों में ICC अधिकारियों के साथ PCCI अध्यक्ष सौरफ गांगुली और सचिप जैशाहा ने भी हिस्सा लिया T20 वॉल्ड कप के मैच च्रिडूल अगले हफते जारी किये जाने की संभावना है ICC ने T20 विश्व कप मुकाबलों के ग्रूप की गोशना कर दी है दिल्चस्प ये है कि भारत अपने चिर प्रतिद्वन्दी पाकिस्तान के साथ एक ही ग्रूप में है दोनों सुपर बारा के ग्रूप दो में है आखरी बार दोनों टी में 2019 के वंडे वर्ल्ड कप में भिडी थी जिसमें भारत में बाजी मारी थी और इस बार भी पाकिस्तान को चित करने के लिए भारत तयार है इस खबर में फिलाल अतना ही बने रही है क्यापिटल टीवी के साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया